Hello students, a very good morning to all. How are you? I hope आप सभी स्वस्त होंगे. स्टूरेंट्स में पढ सब के समय स्वस्त है जब भी हम किसी कंट्री के बारे मिसार्व पढ सक् right कि वह कहां पर लोकेटिड है दूसरा इसके नेभर्स कंट्री या इसके आस पास में वाटर बोडी में किया है. और हमारा जो चेप्टर है Greenland हमने इसके बारे में इसके location हम पढ़ चुके हैं कि ये है हमारा Arctic zone के अंदर है और ये जो North America है उसके North East direction में है और एक ये largest सबसे largest island है इसके capital है New York और इसके neighbor country है Island, Iceland ठीक है बच्चो और Biffinby और Davis Strait इसको कैई इसके side में water bodies है स्टूडंट अब हमारते है इसके इंटर्नल पार्त में यानि कि जो इसकी its climate क्या है त WiFi है इसकी climate क्या है वहांकी wildlife क्या है और वहांकी लोगों मतलना की life कैसी है लोगों की? थेक है बच्छो और वहां पर क्या क्या ग्रो किया आजयता है ची कहा आप क्लाइमेट है दो वहां एतनी ज्यादा कि वहां का समर का टेंपरेचर रहे वो माइनस 5 डिग्री सेल्सियस है और विंटर का उनका है माइनस 23 डिग्री सेल्सियस तो बचो वहां देखो कि कितना 100 या निकी 1500 मीटर के तो वहां पर क्या है जो सनो है बरफ के पहाड है ठीक है तो वहां के लोगों अपने आपको कैसे उसके अपोर्डिम ढालते होंगे क्य या बहुत हैHeart कि जो वहां के इनिममल्स है हुक्हिज्ड रेंडियर सील्स थो वहां कि वहां के जो लोग है वह उनकी १्रयस्स है उसमें उसमें विकाम आते है और जो कि अगल उसके वहां कि जो जो आने जाने के जो यूज किया जाता है वो भी उन एनिमल्स की स्किन से बनाई जाती है ठीक बच्छो तो आज यह मैंने आपको एक इस चेटर में जो आप तक वो मैंने बताया है आज हम पड़ेंगे कि वो जो लोक वहाँ पर रहते हैं वो आँके उनके houses कैसे हैं तो आप द्धैन से पढ़िये और मेरे को बताई है कि आपके यहां पर जो आप रहते हों तो इतनी ठंड में तो देखो वो वो वहाँ के लोग कैसे अट्जस करते हैं लाइफ को कैसे जीते हैं, और वहां पर वो सारे काम भी करते हैं, यानि कि, एनिमल्स भी है, या दूसरे भी है, ग्या किया करते हैं, ठीक बच्चों, तो आप त्यार हो, चैप्टर पढ़ने के लिए, ठीक करते हैं, आज हमारा है Life of People कहां के Greenland की लोगों का Life तो students ये हमारा आज का chapter है यही chapter 6 Greenland the island in the Arctic zone ठीक है मैं जितनी बार भी ये read करते हैं अभी हम जितनी बार भी read कर चुके हैं उतनी बार मैं आपको इसकी locations इसकी capital New York मैं इसके बार बताती हूँ कि आपको ये अच्छे से समझ में आ जाए ये climate देख लो यहां के जो माव ये सुनो वाले mountain है temperature वहाँ पर इतना ज़्यादा low होता है ये है iceberg बरफ के जो ice के जो बड़े-बड़े glacier है वो pieces में तूट जाते हैं कब? जब summer में, during the summer ये है वहाँ के vegetation यानि की पेड़ पोधिे कैसे है ज़्यादा बड़े नहीं होते हैं पर छोट छोट इ ग्रासी होते हैं क्योंकि ज़्यादे सवरदी में ज़्यादा बरफ पड़ते हैं तो ये ज़्यादा ग्रो नहीं कर पाते हैं जो mountains होते हैं, पत्थर के वगएरा होते हैं, तो stones वगएरा तो उसके आस पास ही थोड़ से grow करते हैं, ज्यादा नहीं होते हैं, अब यह है wildlife, walrus, seal, polar bear, reindeer, अब इनकी skin है जो, वो वहां के people use करते हैं, musk, ox, जो milk है वो इनका use किया जाता है, अब इनके देखें, इनके body पर फर आना यह, यह वाले, इनसे वो, क्या, अब उनके, जो cloth होते हैं, जो जो jacket वगएरा होते हैं, वो यह उनसे बनती है, occupation, इनका वहां पर, जो fishing अब वो है, slays, इदर एक transport, as a transport क्या use करते हैं, slays यूज करते हैं, जो hookies वगएरा, पुल किये जाते हैं, ड्रेस है इनकी, life of people, यह देखो जो animals थे, उनकी जो skin से, इस टाइप से फर से, यह, इनको क्या होते हैं, गरम की रखते हैं, उनकी बोड़ी को, इसको परका बोलते हैं, क्या बोलते हैं, इसको परका, इसको यह hoodies है, जो headgear होते हैं, जो इनको head को cover किये रखता है, उसको बोलते हैं, परका, अब हम इसे आगे-आगे, read करेंगे, यह igloo, student देखे, यह igloo हैं, उनकी houses, snow है यह, यह सब snow है, और इनकी, जहाँ पर यह, native people, यानिकी, वहाँ पर जो लोग रहते हैं, इसको बोलते हैं, परका, वो dressy, जो बताते हैं, they wear double trouser, वो यानिकी, double trouser डालते हैं, gloves हाथों में जो डालते हैं, गरम करने के लिए, वो डालते हैं, यानिकी, gloves वगर डालते हैं, दस्ताने वगर डालते हैं, उसको, high boot made of seal skin, और जो boot होते हैं, जो shoes होते हैं, वो boot होते हैं, उपर तक के, जो, तो उनको क्या बोलते हैं, high boot made of seal skin, जो animal से रिखाये, उसकी skin से बने हुए boot, वो इनको क्या रखते हैं, गरम रखते हैं, the inute, inute होते हैं, जो वहां के लोग थे हैं, ये वाले, ठीक है, जो वहां के native people है, उनको बोलते हैं, inute, live in the extreme north, live in the snow house, ये इन snow houses में रहते हैं, known as igloos, और जो इन घरों में रहते हैं, उनको क्या बोलते हैं, igloos, snow house को क्या बोलते हैं, igloo, और igloo में क्यों रहते हैं, जो वहां के रहने वाले लोग हैं, igloos are built with the slope of ice, slope, देखो ये ढलाना, बरफ, ice, इससे बनाते हैं, okay, they are dome shape, dome shape है इसकी, plane है ना, ऐसी, जैसे बोल उतते हैं, इसको हाफ कार कट कर देते हैं, तो ऐसी shape की हैं ये, इसको बोलते हैं, इसको बोलते हैं, and have a single open for smoke and hot air to pass, और इसके अंदर क्या था एक, और सिर्फ इसका एक single, क्या होता है, इससा खुला होता है, like this, एक इससा ही खुला होता है, जिससे की याँ पे airs के, गरम हवास के, hot air to pass, जिससे गरम हवा पास हो जाए, and open for smoke और धुहों अगारा निकल जाए, to make the house warm, और जिससे ये house है, ये गरम रहे, the floor is covered with skin of animals, और जो इसका floor है, वो किसे, क्या cover करते है, इसके floor पे, मैंने की फ्रश पर क्या cover करते है, इससे, जो skin होते हैं, किसकी animals, और कि जो animals की skin होते हैं, वो यहाँ पर बिचा देते हैं, कि वो गरम रहे, and fur, जो बताए थे ने animals के, इन summer, they leave in tent, और गर्मियों में इन tentों में रहते हैं, ये tent, ओके, ये winter का था, और ये summer, इसको बोलते हैं, तावपिग, तोपिग, इन summer, they live in tent, called तोपिग, these tent are made of animal skin, और ये भी animal की skin से बनाए गए होते हैं, these days, most of them lives in paka house made of wood and stone, और आज, जो अपके टाइम में है, वो लोग wood और stone पत्थरों से बनने हुए, पक्के गरों में रहते हैं, ठीक है, इन्यूट बोर, बर्न दा फ्लेट ओफ सील एंड वेल्स एज फ्यूल, जो क्या होते हैं, जो इन्यूट होते हैं, ये, ये क्या करते हैं, सील और वेल की, को जो, फैट ओफ सील, ठीक है, जो उनको मास वगएरा होता है, वो उनको जलाते हैं, they use skin to animals, मैं तो देखू, वहेल है, और सील है, वो कितनी हेलपफुल है, they use skin of the animal as the cloth, कपड़े भी बनाते हैं, for making tent, और making tent, for covering the floor of their houses, और उनके जो घरों के जो फ्लोर है, यानि की फ्रश है, उसको कवर करने भी, उनकी हेलप करते हैं, तो कितने यूज हुए हैं, किसके, skin of seal and whales, they are skilled hunter, यानि की वो skilled hunter है, मलती, शिकार करने में निपून है बिल्कुल, ठीक है, एक तो जिसको आते हैं, लेकिन जिसको अच्छे से चीज आते हैं, उसको skilled होलते हैं, they are skilled hunter, skilled होते हैं, जिसको चीज अच्छे से आती हो, निपून हो, hunter, earlier they used to hunter walrus, hunt walrus, seal, whale, polar bear and muskos with bow and harpoons, harpoons और बो यानि की जो तीर होते हैं और भाले होते हैं, वो इन से किसका अंट करते हैं, किसका शिकार करते हैं, इन सभी का, seal, वहेल, polar bear and muskos, इन का किसे शिकार करते हैं, अभी मैं दिखाती हो, अब तो gun use कर रहे हैं, बट पहले ये use करते थे, आगे से sharp होते थे ये, और ये जो भी इन का hunting का है, ये भी interesting story, वो चुम्मा आप साथ साथ आपको बताऊंगी, तो इन एनिमल्स का ये, क्या है, हंट करते हैं, किसे, बोज, धनुष और हार्पुन, यानि कि, जो भाले वगारा होते हैं, जो आगे से sharp होते हैं, इस डे यूज राइफल फोर हंटिंग, और आज के, मतला अभी मैं क्या यूज करते हैं, ये तो पहले करते थे, यूज सील्स स्विम अंडर दा आइस, जान से सुनो, स्टूडेंट, सील्स स्विम अंडर दा आइस, में के होल, अब ये देखो, जो सील होती है, वो ये सील है, देखो, ये क्या है, आइस, आइस के अंदर जो सील होती है, वो एक छेद बना लेती है, अंदर, ठीक है, जो सील है, वो आईस के अंदर एक होल बना लेती है swim under the ice और ice के रहती है और in the ice to breath और वहां से वो सांस लेती है ठीक है किसके जैसे ये बरफ जम गई है तो seal है ये इसके अंदर जाएगी seal swim under the ice किसके जो बरफ इसके अंदर क्या तैरती है Eskimos wait for these seal Eskimos पाड़ के उपर होते है और वह खड़े होके वेट करते है कि seal का बाहर आएगी और वो उपर से हंट शिकार करें Like this ये अब यहां से आएगी मालूश seal है यहां से आएगी और ये उपर से उसको शिकार करेंगे Eskimos wait for these seal to come out of the hole to breathe सांस लेने के लिए वो कब बाहर निकले ठीक है जैसे यह है यह बाहर निकलेगी तो यह दर इसको hold to breathe and kill them as soon they sight them मतलब एक ही जब एक ही पोलते हैं sight them मतलब एक दम वोज पर attack करते हैं किस पर seal पर जब बरफ से बाहर सांस लेने के लिए निकलती है तो यह उपर से इसको पर attack कर देते हैं अगर यह एकदम attack ना करें तो seal इन पर attack कर देगी तो इसलिए वो skilled होने चाहिए बिल्कुल अच्छे काम में अपने काम में hunting में उनको अच्छे से आना चाहिए ठीक है यह तो यह था और अब है इनका जो लोगों की life कैसे चेंज होई है changing lifestyle the lifestyle for green landers has changed changed signified over the year सलो साल कुछ न कुछ हुआ पर change होने लग रहा है पहले तो ऐसा आई साइज दिखाय था अब यह देखो ऐसे है Greenland की capital है जो new हुआ पर ऐसे घर बने हुए पहले वाले में में कीता बहुत सार change है न these days they use rifle for hunting rifle use करते है motor boat motor boat for fishing motor boat use करते पहले क्या यूज करते थे kayak made of silk skin से बनी हुए थी they live in town अवे शहर में रहते having shop और वहां पर shop भी है hospital भी है school और club भी है यह सारी facility है वहां पर they live in permanent house अब वह पर्मनेंट house में रहते है यानि कि पहले इदर उदर से ले जाने कि पहले टेंटों में रहते थे education development of industries has a land of modernization यानि कि अब इससे वह modern हो गये यानि कि सारी सुवीदय अब वहां पर है south western coast of greenland is the warmest and the most populated area greenland का जो south western जो कोस्ट का है वह सबसे गरम है newk earlier known as the godthap is the biggest town और जो newk है वह इसको क्या बोलते है godthap भी मैंने बताया था newk का दूसरा क्या नाम है godthap और जो सबसे बड़ा town है शहर है it is the modern town with the population about 11,000 people यानि कि वहां पर 11,000 11,000 के करीव वहां पर लोग है लोगों की अबादे it has air link with the Denmark यानि कि यह किसके साथ लिंक है जो Denmark कंट्री है Denmark है उसके साथ यानि कि वहां पर रोड नहीं बने है किससे लिंक है air से by air and the North America technology had changed the life of Greenland और जो North America इन वहां पर वहां से the technology है जो आज की जो तकनिक है इसने जो लोगों की लोगों का जीवन को बदल दिया है तो देखो बच्चों वहां की लोग कैसे थे क्या है कैसे सुधार हुआ है और वहां के लोग कैसे अपने जीवन जीते हैं तो student Greenland के बारे में हमने लीड किया भी आप इसको दुबारा फिर अच्छे से रीड करें inhibause थे एक कैसे वहां के लोग जो नेटिफ की पिपल थे उन्हों कैसे वहां पर रहते हुए अर्अ समयत को टेकनोलीजी है वहां पर कितना change हुआ है जो पहले हंटिंग करते लिए तरह भीसे करते और आद हाप pode यथ किससे तरह पॉर는 आगे के लिए आप करेंगे कोशन आंसर जिससे आप चप चप्टर रीड कर लेते हैं अच्छे से तो कोशन आंसर करने में इजी होता है आज के लिए इतना है अपने ध्यान रखिए थैंक यू एंड है विन नाइस टेंग